इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी जो हमें बताते हैं कि हमें दर्द है यह संधिशोत और पुराने osteoarthritis जैसी स्थितियों में दर्द को दूर करने में मदद कर सकता है दर्द निवारक दवाओं के साथ इस दवा में seratio peptidase नामक एक सक्रिय घटक भी होता है जो एक एंजाइम है जो समग्र उप्चार प्रक्रिया को बढ़ावा देता है और वसूली को गती देता है इसे सबसे अधिक लाब प्राप्त करने के लिए निर्धारित किया गया है आवश्शक्ता से अधिक या अधिक समय न ले क्योंकि यह खतरनाक हो सकता है सामान्य तोर पर आपको कम से कम समय के लिए काम करने वाली सबसे कम खुराक लेनी चाहिए यह आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने और बहतर अधिक सक्रिय जीवन की गुनवत्ता प्राप्ट करने में मदद करेगा इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुछले या तोड़े नहीं एकपेन-ASP टैबलेट को भोजन के साथ लेना बहतर होता है एकपेन-ASP टैबलेट तीन दवाओं का सयोजन होता है एसिकलोफिनाक, पेरासितामॉल और सेरिटियो पेप्टाइडेज एसिकलोफिनाके गैर स्टैरायल विरोधी भरकाव दवा, यानि की एनिसाइडी है और पेरासितामॉल एक ज्वनाशक, यानि की बुखार कम करने वाला है वे मस्तिश्क में कुछ रासायनिक संदेश वहकों की रिहाई को अवरुद करके काम करते हैं जो दर्द और बुखार का कारण बनते हैं सरेशियो पेप्टाइड से एक एनजाइम है जो सूजन की जगह पर असामान्य प्रोटीन को तोड़ कर काम करता है और उपचार को बढ़ावा देता है वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन अन ओल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद